क्या आपने कभी गौर किया है कि जब हम दूर की चीज़ों को देखते हैं, जैसे इस चित्र में नारियल के पेड़ को देखें तो पास की चीज़ें धुंधली दिखाई देती हैं, लेकिन यदि हम उन पास की चीज़ों को देखते हैं, जैसे यदि यहाँ इस खिलौने को देखें तो दूर की चीज़ें धुंधली हो जाती हैं। ऐसा क्यों होता है? ऐसा समंजन के कारण होता है। तो चलिए देखते हैं कि समंजन यानी कि एकोमोडेशन का क्या मतलब है और यह कैसे काम करता है। तो यह हमारे नेत्र गोलक की रूपरेखा है। ये पक्ष्माभी या सिलियरी पेशियाँ हैं। अब कल्पना कीजिए कि सिलियरी पेशियाँ शिथिल अवस्था में हैं। ऐसे में नेत्र का लेंस भी पतला रहेगा। इस स्थिति में जब हम दूर की चीज़ों को देखते हैं तो हमें प्रकाश किरणों को मोड़ने के लिए और उन्हें रेटिना पर फोकस करने के लिए बहुत अधिक क्षमता की आवश्यकता नहीं होती है। अब कल्पना कीजिए कि हम उन चीज़ों को देख रहे हैं जो पास में हैं, लेकिन यदि नेत्र अभी भी शिथिल अवस्था में है तो वह प्रकाश किरणों को अभी भी केवल उतना ही मोड़ेगा जितना उन्हें पहले मोड़ रहा था। इसलिए अब प्रकाश किरणें रेटिना पर केंद्रित नहीं हो पाएँगी। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जब चीज़ें पास में होती हैं तो आपतित किरणें समांतर नहीं रह जाती, बल्कि एक दूसरे से दूर होती जाती हैं। इसलिए यदि वे पहले जितना ही मुड़ती हैं तो रेटिना पर केंद्रित नहीं हो पाती हैं। इसका मतलब है कि जब नेत्र शिथिल अवस्था में होते हैं तब सिलियरी पेशियाँ भी शिथिल होती हैं और आँख के लेंस की क्षमता कम होती है। ऐसे में हम दूर की चीज़ों को तो देख सकते हैं क्योंकि उन चीज़ों से आने वाली प्रकाश किरणें रेटिना पर केंद्रित हो जाती हैं, लेकिन हम उन चीज़ों को नहीं देख पाते हैं जो पास में हैं, क्योंकि उन चीज़ों से आने वाली प्रकाश किरणें रेटिना पर केंद्रित नहीं होती हैं क्योंकि वे पर्याप्त मात्रा में नहीं मुड़ पाती हैं। अब प्रश्न यह है कि हम पास की चीज़ों से आने वाली प्रकाश किरणों को रेटिना पर कैसे केंद्रित कर सकते हैं? तो इसके लिए हमें नेत्र के लेंस की क्षमता को बढ़ाना होगा जिससे वह प्रकाश किरणों को अधिक मोड़ सके। और ऐसा करने के लिए सिलियरी पेशियाँ सिकुड़ जाती हैं, लेंस पर दबाव डालती हैं, जिससे लेंस अधिक गोल हो जाता है। इससे लेंस की क्षमता यानी प्रकाश किरणों को मोड़ने की क्षमता बढ़ जाती है और हम पास की चीज़ों को स्पष्ट रूप से देखने में सक्षम हो जाते हैं। लेकिन इस स्थिति में यदि हम दूर की चीज़ों को देखें तो क्या होगा? इस स्थिति में यदि हम दूर की चीज़ों को देखेंगे तो उनसे आने वाली प्रकाश किरणें समांतर होंगी और चूँकि इस स्थिति में हमारे नेत्र के लेंस की क्षमता अधिक है, इसलिए वह प्रकाश किरणों को बहुत अधिक मोड़ रहा है। इसलिए प्रकाश किरणें नेत्र के सामने केंद्रित होंगी, ना कि रेटिना पर। इसका मतलब यह है कि इस स्थिति में हमें पास की चीज़ें तो स्पष्ट दिखाई देती हैं, लेकिन दूर की चीज़ें बहुत धुंधली दिखाई देती हैं।
तो हम कह सकते हैं कि जब हम दूर की चीज़ों को देखते हैं तब आँखें शिथिल अवस्था में होती हैं क्योंकि हमें कम क्षमता की आवश्यकता होती है। लेकिन जब हम पास की चीज़ों को देखते हैं तब सिलियरी पेशियाँ सिकुड़ जाती हैं और लेंस की क्षमता बढ़ जाती है, जिससे हम पास की चीज़ों को देखने में सक्षम हो जाते हैं। लेकिन याद रखें, वस्तु जितनी करीब होती है उसे स्पष्ट रूप से देखने के लिए हमें उतनी ही अधिक क्षमता की आवश्यकता होती है और इस क्षमता को बढ़ाने की भी एक सीमा है। सामान्य मानव नेत्र के लिए यह सीमा लगभग 25 सेंटीमीटर होती है। इसका मतलब यह है कि यदि हम वस्तु को 25 सेंटीमीटर से अधिक निकट लाते हैं तो हमारे नेत्र उसे स्पष्ट रूप से देखने के लिए पर्याप्त समंजन नहीं कर पाते हैं। इसलिए इस बिंदु को हमारे नेत्र का निकट बिंदु कहा जाता है। इसे सामान्यतः कैपिटल डी से दर्शाया जाता है। यानी सामान्य मानव नेत्र के लिए निकट बिंदु लगभग 25 सेंटीमीटर होता है। इस प्रकार आवश्यकता के अनुसार नेत्र के लेंस की क्षमता को बदलने को ही समंजन या एकोमोडेशन कहा जाता है। लेंस की यह क्षमता इस बात पर निर्भर करती है कि वस्तु कितनी दूर है या फिर कितनी पास है।